ये किंवदंती है या सच्चाई इसका दावा तो कोई नहीं करता, पर यह सच है कि हरया तहसील क्षेत्र के एक दो नहीं सात सौ गांवों में चने की खेती नहीं होती। स्थानीय लोगों की माने तो माता सीता ने जनकपुर से अयोध्या जाते समय पैर में चने की खूंटी पैर में गड़ जाने पर यह शाप यहाँ के किसानों को दिया था। लोगों का कहना है कि सरयू और मनोरमा नदी के दोआब क्षेत्र में स्थित 700 गांवों को यदि छोड़ दिया जाए तो अन्य क्षेत्रों में चने की खेती भरपूर होती है। इस क्षेत्र में त्रेता युग से ही चने की खेती नहीं होती है। इसके पीछे की कहानी बताते हुए शुक्ल ने कहा कि भगवान राम जनकपुर से माता सीता के साथ अयोध्या लौट रहे थे। जिस मार्ग से भगवान जा रहे थे उसी मार्ग में किसी किसान के खेत में चने की फसल काटी गई थी और खूंटी रह गई थी। एक खूंटी माता सीता के पैर में चुभ गई। अतिशय पीड़ा से दुखी हो माता सीता ने शाप दिया कि इस क्षेत्र में यदि कोई चना बोएगा तो उसका अनिष्ट हो जाएगा। उपाध्याय का कहना है कि यह परंपरा तभी से चली आ रही है। कभी यदि किसी ने चना बोने की हिम्मत की तो उसके साथ कुछ न कुछ अनिष्ट हो गया। हालांकि यह बात कहीं प्रमाणित नहीं हो पाई है कि किस गांव में किस किसान का चना बोने से अनिष्ट हुआ है। बस लोगों ने ये परंपरा बना ली और चने की खेती को अनिष्टकारी मान लिया। नेतवर गांव निवासी शिक्षक ओम प्रकाश तिवारी का कहना है कि सरयू नदी के उत्तर व मनोरमा नदी के दक्षिण दोआबा के किसान चने की खेती नहीं करते हैं। इस भूभाग में विक्रमजोत, दुबौलिया, कुछ हिस्सा परशुरामपुर व कप्तानगंज का आता है, जो मनोरमा और सरयू नदी के बीच का है। वहां चने की खेती पूरी तरह से लोग वर्जित मानते हैं। इन गांवों की संख्या लगभग 700 है, जहां कोई चना बोने की हिम्मत नहीं करता है। हालांकि इस भूभाग के बाद के इलाके में चने की बेहतर पैदावार होती है। वैसे यहाँ की भी जमीन चने की खेती के लिए बेहतर है।